गूर्णिंग फ्रेंड्स मैं प्रभा आप सब का अपने चैनल में बहुत बहुत सौगत करते हूँ आप सब कैसे हैं होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ और यह सुबह का नाश्टा बन रहा है पूरी और आलू की मसाले दार करी तो यह मेरा भी बहुत है और हस्बेंड को यह बहुत अच्छा लगता है तो आप सब भी आ जाए है नाश्टे में तो हमने तो खाना शुरू कर दिया है और यह देखिए हैं हस्बेंड की कॉमेडी भी शुरू हो गई पूरे दिंबर कुछ ना कुछ कॉमेडी करती रहते हैं तो कोरोना टाइम मे कहीं आना जाना भी नहीं है हमेशा गर्मी रहना है तो हम दोनों का अच्छे टाइम पास हो जाता है एक दूसरे के साथ ही और इस टाइम हस्बेंड वाइब को बहुत अच्छे अपना रिलेशन्शिप बनाए रखना चाहिए अच्छी बोर्डनिंग बनाए रखनी और ये दो वाइने कैसे बीद गए समझ भी नहीं आया तो हमारी तो अरेंज मैरिस थी शादी से पहले इतने वर हम मिल भी नहीं सके क्योंकि कोरोना का टाइम था तो ज़्यादा बाहर भी नहीं जाते थे तो सिर्फ फोन में ही बात करें तो मैं सोचती थी कि शादी के साथ में रहना पता नहीं कैसा रहेगा क्योंकि यह आफिस जाते तो तीरे दीर एजस्मेंट हो जाता लेकिन अभी आफिस भी नहीं जाना है लेकिन हम बहुत अच्छे से चल गया हमारे आपस में बहुत अच्छे बांडिंग हो गई कभी जगड़ा भी नहीं दो मैंने में और बहुत ही अच्छा रिलेशन्शिप डबलोप हो गया तो कोरोना के टाइम में तो सभी को प्रॉब्लम जा रही है कोई बिमार हो रहा है तो बहुत सारी टेथ भी हो रही है तो सभी परिशान है लेकिन यह सब के बीच में एक बात यह भी है कि हमें आपस में एक दूसरे के साथ रहने का बहुत टाइम मिल रहा है तो आप उस टाइम का यूज कीजिए और एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा रिलेशन्शिप डबलोप कीजिए बहुत अच्छी बॉंडिंग मनाई है तो यह मेरी सुबह की क्लीनिंग का काम चल रहा है तो यह अभी डिनर प्रि अच्छी रहे तो अल्मूस्ट हो चुके हैं उनको में अलग से कडाई में पका लूँगी इसके चिलके निकालने के बाद वैसे तो हजबन को पसंदे की कच्छे प्याज और ओयल यह सब मिक्स करके देतो तो तमार्टा धनिया पत्तब लेकिन मैंने बोला कि चलो मेरी स्ट तो मैं छीवरी रहे हैं लेसुर और लेसूर के फ्लेवर के साथ बैगन की कोई भी करी खाई है या भरता उसका चैय का कुछ बढ़ी ही जाता है मैं सब्दकुना हो जाता है तो लेसूर तुबकूल मैंने तटरी है बैगन के साथ तो भली रहसु छीने में थो टाइम लगता है लेकिन टेस्टी खाना है तो छीनना तो पड़ेगी और मुझे रहसु तो फ्लेवर तो जाते हैं चाहिए था बाइगां में तो जादा कॉंटिटी में रहसु डागता है और मिर्ची तो उतना हस्पिर्ट में पसन नहीं है तो मिर्ची में थोड़ से कमी डालोगी तो मैंने या पे रहसु को छोका लगा दिया है और इसके बाद में प्यास जालोगी हस्बेंड को तो मेरे बैगन के भरता बनाने के स्टाइल ही अच्छी लगी है उनके स्टाइल से तो आज मैंने उनकी हैरकट भी किया है क्योंकि आजका सलून भी नहीं जा सकते बहार जाना बहुत रिस्की है तो घर पर ही कटिंग कर दिया है लेकिन वाला वीडियो में आदो चीजिया है तो अब क्या अब出来ाज अब अचार्ण की सफाई ईएतों एक यह इन दिए फाद से मोटदन के इसन तो कि आए पड़तन की सफाई दो हो गई है और अब आदया चल रही है किचन की सफाई तो मैं जितना भी रात हो जाएं कुकिंग के बाद मैं ऐसी गंदा किचन नहीं छोड़ती हूँ तो पूरे बरतन भी साफ कर देती हूँ और पूरा यह प्लेटफॉर्म और पूरा चूला सब साफ करके ही सोती हूँ तो अभी भी फड़ा फट सफाइक कर दे रही हूँ और फिर इसके बाद जाना है सोने तो चलिए फिर मैं भी अपना वीडियो यहीं पैंट करती हूँ यदि आप लोगों को यह अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजेगा और कमेंट कर दीजेगा और नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में रखे लिए बाई बाई